पवन सिंग के फैंस के लिए 2021 का जो साल है वो बहुत ही जबर्जस्ट रहने वाला है क्योंकि पवन सिंग के यहां कई बड़े प्रोजेक्स आने वाले हैं और कई बड़े प्रोजेक्स की बात चल रही है और आपने तो देखा होगा वर्ल वाइट की दो फिल्मे कर रहे हैं पवन सिंग वहीं यशी फिल्म की तीन फिल्म अल्रेड़ी लंडन से कर चुके हैं पवन सिंग उसके बाद हम बात करेंगे तो और भी कई प्रोजेक्स है जो पवन सिंग के अभी लाइन अप में है और बैक टू बैक पवन सिंग की कई सारी फिल्में रिलीज होंगी उससे पहले अगर गानों की बात करते हैं तो पवन सिंग के हिससे इस बार बहुत कम गाने हैं लेकिन बहुत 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 बहुतरीन गाने हैं जी हाँ पवन सिंग अब क्वालिटी में विश्वास करने लगे उस पर पवन के फैंस तो थिरकेंगे थिरकेंगे साथ ही और भी जो भूझपुरी को चाहने वाले लोग हैं वो भी थिरकेंगे खैर हम बात कर ले अगर पवन सिंग के नए प्रोजेक्स की नए गानों की तो वो नए टेलेंट के साथ काम करने के लिए आतुर है आपने देखा होगा कि वर्ल्ड वाइड भूझपुरी के दो जो नए प्रोजेक्स में पवन सिंग आ रहे हैं उनमें जो डिरेक्टर है उनके साथ पवन सिंग पहली बार काम करते नज़र आएंगे और वहीं पवन सिंग ने इंस्टाग्राम एकाउट पर 1,000,000 फॉलोवर क्रॉस कर लिया है साथ ही वो भूझपुरी के दूसरे ऐसे कलाकार मेल कलाकार हो गए हैं जिन्होंने 1,000,000 फॉलोवर क्रॉस किया है इससे पहले खेसारी लाल यादों ने एक दिन पहले ही 1 million follower cross किया था और अब पवन सिंग ने 1 million follower Instagram account पर cross कर लिया है और आपको बता दें कि जल्द ही पवन सिंग स्टेश शो भी करने जा रहे हैं इसकी information जैसे ही clear होती है हम आपको जरूर बताएंगे भूजपूरी जगत की hot और मसालेदार gossip के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिलकुल ना भूली